नमो नमा, अस्याम E.P.G. पाट सालायाम, भावताम समेशाम हार्दम स्वागताम अहम बिहारिलाल शर्मा नव देलिस्त श्रीलाल बहादुर शास्त्री रास्त्री संस्कृत विद्या पीठस्य जोतिस विभागे आचारिय अध्य जोतिस सास्त्रस्यो भबो विकासस्य इत्यस्मिन विशय वेदांग त्वेन जोतिस सास्त्रस्य विकासह इति विशयम अधिक वयन पठ श्याम अश्य पाठ्यांस स्य तानी चित त्वानिवर्तंते तानी जोतिस सास्त्रस्य वेदांग रूपेण विकास ह którego वेदांग जोतिस ग्रम्थस्य परिच्वया ह triang अन वेदांगेसु जोतिसस्य श््वरूपम अमय भररत्य जोतिस विशयर्व विविच्यनम जत्त्वारी पाठ्छां सट्थ्वानि वर्तंत वस्तुताह जोतिस सास्त्रस ज्नाम बिना मानवः किमपिकर्थुम् न प्रभवती मानवस्व gebruण शर्वाण्य पिकार्यानी जोतिस सास्त्रे नैव संभवती व्यवहार आर्थं प्रतिदिनं उपयुज्य मानाह तिथी सप्ताह पक्षमास रितु अयन वर्षादयाह अने नईव शास्त्रेन अवग्यातुं शक्यंते। तैरपी ज्यायते यत कश्मिन नक्षत्रे वर्षा सुतराम भवती कदाच बीज वपनम करणियं। चंद्रमा यदा जलचर रासव स्थितो भवती जलचर नक्षत्रे सुवा भवती तदा वर्षा संजायते। वाराही सहितायाम इताद्रिशाह सिध्धानताह विवर्णिताह संती। यान अवलंब्य जलचर नक्षत्रे सुवर्षा योजनम भवितुंशकनोती। घूगरभाद प्राप्तानाम वस्तुनाम काल निर्धारणम जोतिस आस्त्रेण सम्यक्त तया क्रियते। श्रिष्टी रहस्य ज्यानम अपी जोतिस आस्त्रेण विशिष्ट तया क्रियते। प्राचीन काला देव भारत वर्षे सृष्टि रहस्य घ्यानार्थम जोतिस सास्त्रस्य उपियोगाहत् क्रियमानवस्ती। सिध्धंत जोतिसस्य ग्रन्थेशु श्रि स्विष्टे विवेचनम अवस्यमेव क्रियते। प्रक्रितव उस्थिता नाम अनू नाम रहस्यम ज्योतिसे विशिष्ट रूपे नूप तमस्ति ज्योतिसस्य आयुरवेदे महति उप योगिता द्रिश्यते ज्योतिस ज्यानम बिना अउसधी नाम निर्मानम यथा कालम नईव करतुम शक्यते शास्त्रस्यास्य ज्ञानेन रोगानाम जननकालाह प्रभावकालाह उप्षमनकालस्य अवग्यात मुशक्यन्त शास्त्रस्यास्य विशिष्टा अपयोगितास्ती यच्छास्त्रमिदं मानव जीवनस्य प्रत्यक्ष परोक्ष रहस्यानाम सुत्राम विशलेशनं करोती कस्यचन साश्त्रस सम्य ज्ञान प्राप्त्यई तदिति हास विशलेशनम अवस्यमेव करणियम भवति वैदिक काले सहितासु, ब्राम्हनेशु, आरन्यकेशु, उपनिशत्सुच यत्र तत्र जोतिस विशय की चर्चा समुपलभ्यते वेदांग काले जोतिस विशय काह स्वतंत्र ग्रंथाह विरचिताह अभवन यतोही कालेस्मेन, शिक्षा, कल्प, निरुक्त, व्याकरण, जोतिस, छंद, इती वेदस्य सडंगानि प्रादूर अभवन वेदो उपकार कत्वात रामायन महाभारत समृति पुराणादि नाम पि वेदांगत्पम सिध्धं भवते वेदांगानाम ज्यानम बिना वेदार्थाह सम्यगरूपेण नईव ज्यात्म शक्यह तत्र का नाम शिक्षा शिक्षते ती शिक्षा इती विद्पत्य अनुसारं मत्र ज्यातूं शक्यते यदेत्र वर्ण स्वरादी नाम उज्चारण विधेहे विवेचनम भवती शिक्षायाम वर्ण स्वर मात्रादी नाम उपदेशनम भवती शिक्षा विषेक ग्रंथाः प्रायसाः त्रिंसत संख्याः काह समुपलभ्यंते तेसु पाणी नीय शिक्षा यागिवल्क शिक्षा चेति मुख्यतया गृयते कलपः शौत ग्रिय धर्म सूत्राणं पारिभासिक विवेचनं यत्रक्रियते तदेव कलप उच्यते कात्यायनादिभीह रिशिभीह प्रतिपादितेशु स्रौत सूत्रेशु वेदोक्त यज्यादिनाम विवरणं प्राप्यते पारस्करादिभीह प्रुशिभीह प्रणीतेशु ग्रिय सूत्रेशु ग्रिहस्थ जीवनोप योगी नाम कर्मनाम विवेचनं प्राप्यते गौतमादिभी हिरिशिभी प्रणीते सुधर्म सूत्रेशु जीवनोप योगी नाम विशयाणाम निर्देशनं प्राप्यते। सुल्ल सूत्रेशु यग्य वेदिका निर्मान विशयकं विवेचनं प्राप्यते। निरुक्तम, निरुच्यते इति निरुक्तम इति वित्पत्या यसमिन सास्त्रे पद विभाग पुरस्सरं मन्त्रार्थ देवताह निरुप्यन्ते तन निरुक्तम उच्चते। व्याकरणं व्याक्रियंते वित्पाद्यंते वा शब्दाह अनेलिती व्याकरणं यस्मिन शास्त्रे प्रकृति प्रत्य विभाग पुरस्षरं शब्दाना मनुशास्नं क्रियते तद व्याकरणं मुच्चते। पानिन्यादि भीहि आचारियाई प्रणीत मिदम शास्त्रम बेदपुरुशस्य मुख मुच्यते। जयोतिसं जयोतिसाम सुर्यादि ग्रहाणाम भोधो यस्मिन शास्त्रे भवती तद जयोतिसं मुच्यते। शास्त्रयस्मिन ग्रह नक्षत्र धूम के त्वादिनाम जोति पदार्था नाम स्वरूपा ध्यायनं क्रियते ग्रह नक्षत्रा नाम गति स्थित्यनुसारं सुभा सूफल कथनं क्रियते जोतिस चक्र विशे प्रतिपादकं जोतिस शास्त्र मिदं लगधा अचारे आरे प्रणी तमस्ति चंद शास्त्रम। प्रणी तमस्ति चंद शास्ति चंद शास्ति चंद शास्त्रम। प्रणी तमस्ति चंद शास्ति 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 चंद ग्रह नक्षत्र ज्यान परयंतम एव सीमितम नासीत अपितु धार्मिक राजनितिक सामाजिक विशय स्वपी शास्त्रस्यास्योप योगो भवतिस्मा वेदांग ज्योतिशस्य रचनाकाल विशय मतैक्यम नास्ति प्रफेसर नक्समूलरह अस्यरचनाकालह एशातह पूरवं तरिसतं इतिमन्यते प्रफेसर वेवर एश्वी पूरवं पंच सतं इतिमन्यते कोलवरुक महोढयस्च इश्वी पूरवं दसाधिक चतुरदस शतं इति ग्रंथेस्मिन सट्रिन्षत कारिकाह संति, यजुरु वेद जोति से एकोन पंचा सत्कारिकाह वर्तंते, यासु सट्रिन्षत कारिकाह रिगवेद जोति सस्यईव वर्तंते, त्रयोदस कारिकाह नवीनाह संयोजिता संति, अधर्व जोति से द्वी सस्थ्युत्र सत्ष्लोक अलोचनात्मक द्रिष्ट्या वेदांग ज्योतिसे प्रतिपाधितानाम सिध्धांतानाम विशलेशनें ग्यायते ज्योतिसस्य नईके विशयाह अविक्वसित्वाह एव वर्तंते। नोट्स अन हिंदू एस्ट्रनामी इती ग्रंथे लिखती। ज्योतिसकरंडकस्चेत्यादयाह एतद्विशयकाह स्वतंत्र ग्रंथाह संती। सत इश्वीताह त्रिसत इश्वी परयंतकाले शास्त्रस्यास्य विशिष्टा उन्नतिह संजाता। कृतिकादी नक्षत्र गणनायाम रासिक्रमो निर्धारणं कर्तुम् सक्यंते स्माह अतह अस्विन्यादी नक्षत्र गणना प्रारब्धा। संपात तारा रूपेण रेवत्याह ग्रहनम जातमासीत काले स्मिन जोति सस्य अस्टादस प्रवर्तकाह आचारियाह संजाताह। यई स्वधिव्य ज्यानेन जोति स्विश्यकाह सिध्धांत ग्रंथाह अन्य चुग्रंथाह विरचिताह। सूर्पिता महो व्यासो वसिस्ठो अत्री पराशरह कस्यपो नारदो गरगो मरीची मनुरंगिराह लोमसह पौलिशस्चैव चवनो यवनो भिगुह। शाउनको अस्टादसास्चैते जोतिही शास्त्र प्रवर्तकाह। पाराशर मतानु सारेण विश्व सिंगनारदो व्यासो वसिस्ठो अत्री पराशरह लोमसो यवनाह सूर्यह चवनाह कस्यपो ग्रिगुह। पुलस्त्यो मनुराचार्यह पौलिशह सौनको अंगिराह गरगो मरीची रित्येते गेया जोतिह प्रवर्तकाह। कास्य पस्य अभिमताव जोतिश सास्त्रस्य परवर्तकाह अस्टादस संख्याकाह आचारियह संतु। किन्टु पाराशर रिशेह अभिमताव एकोन विन्षती संख्याकाह आचारियह परिगणिताह संती। रिग वेद जोतिशं कालस्यास्य आद्या विशिष्टाच रचना वेदांग जोतिशं मन्यते। रिग वेद जोतिशं कालस्य आद्या वेद जोतिशं मन्यते। नमस्कृत्य कालं प्रणम्य सरस्वतिम्च अभिवाद्य महात्मनों लगधस्य उक्त्यनुसारं काल ज्यानस्य वरणनं करिश्यामीती। रिग जोतिशे वर्णितमस्ती यन माघ सुकल प्रतिपदायां युगारंभः। पॉस्क्रिश्न अमावस्यायांच युग समाप्ती जायते यथा। स्वराक्रमेते सोमारकव यदा साकं सवासवव स्यात्तदाद युगं माघ स्तपस्चुक्लोयनं क्युदक। यदा धनिष्ठा नक्षत्रे सूर्यचंद्रमसोह योगो भवती तदा युगारंभो भवती युगोयं माघ सुकल प्रतिपत्तिथाव जायते। पयनस्य चर्चा वैदिक कालाद भिन्ना प्राप्यते। युगेस्मिन आशलेशादीशु नक्षत्रेशु दक्षणायनं थनिष्ठादीशु नक्षत्रेशु उत्रायनं च आभिमन्यते। दिन मानस्य वर्णनम कुर्वता आजारियन तद ब्रिद्धिहानि विशयकं प्रमाणम अपि प्रदत्तमस्ति। घर्म ब्रिद्धिर्व पाम प्रस्थाह क्षपाहरास उदगतव। दक्षणे तव विपरयाशह सन्मुहूर्त्ययने नतू। उत्तरायने उदकष्य एक प्रस्थ स्याम दिनम अभिवर्दते ताव देव रात्रे क्षयो भवती उत्तरायने एशा स्थिती ही विपरीता भवती। घर्मो दिनम उच्चते एकाह प्रस्थ इति नाडिकाह उच्चते पंच वर्शात्मक स्याईक युगस्य दिनादि मानं इत्थम विवरनितमस्ति युगे साब्सदिनादि एकाह युगे मानं इत्ता नसले काहा विवरनितमस्ति युगे चांद्रीनादि एकाह ятельादि काह प्रस्लेकाह आओ स्याईक विवरनितमने विवरनितमस्ति प्रथमायनाद दृतियायन प्रयंतम सावं दिनानी त्रय शीत्य अधिक सतं रिग ज्योतिसे रजनाकाले ग्राहनाम राशिनाम चस्पस्त व्यवहारो равно नई प्राक्यते रिग जोतिसे गणित विशयकम किमपी विशिस्टम विवेचनम नईव प्राप्यते यज्यादी विधाने काल ग्यानार्थम नक्षत्र पर्व अयनादीनाम विधानम प्राप्यते याजुस जोतिसम यजुर्वेद जोतिसं रिग जोतिस्वत एव विशयान प्रस्ताउती, विशय प्रतिपादने कस्चन मौलिक भेदो नईव द्रिश्यते, ग्रंतियस्मिन एकोन पंचासत संख्याकाह स्लोकाह संती, तेशुच त्रिंशत संख्याकाह किंचित पाठांत रेण रिगवेद ज जोतिसादे ग्रिहिताह संती, ते अपि श्लोकाह सब्द रचनादी द्रिश्ट्या भिन्ना इव प्रतिभांती, तिग वेद जोतिस्ष्य इव याजुस जोतिस्ष्य अपि प्रयोजनं परव ज्ञानं मेवास्ती, यथोक्तम युगस्च पंच वरसाणी काल ज्ञानं प् प्राप्त्कते यथा त्रिंसत्यन्हाम सस्थ सस्थिरब्दह सच चरतवो अयने मासा द्वादस सूरयाह सूरेतत पंच गुणं युगं एकस्मिन वर्षे सट सस्थिउत्र त्रीशतम दिनानी सडरितवाह द्वे अयने द्वादस सौर मासास्थ भवंती एते सामेव पंच संख्याया गुणेन युगंभवती यथा सच शस्थ्युत्र त्रीशतम दिनानी पंच भी गुणिते सती त्रिंसत दुत्तरास्टा दस सतम दिनानी सडरितवाह दोई अयने पंच भी गुणिते सती 10 अयनानी 12 सौर मासाह 5 भी गुणिते सती 60 सौर मासाह 7 रितवाह 5 भी गुणिते सती 30 रितवाह 2 अयने 10 भी गुणिते सती 5 भी गुणिते सती 10 अयनानी 12 सौर मासाह 5 भी गुणिते सती 60 सौर मासाह एकस्मिन युगे 30 उत्तर 87 शतम दिनानी त्रिंसद रितवाह दस अयनानी सस्थी सौरमासास्च भवंति एवमेव त्रिंसद उत्तर अस्टादस सतं सूर्योदयाह दृ सस्थी चंद्रक्रमास्च जायंते तैथैव, पंच त्रिंस दुत्र अस्टाद स सतं, नक्षत्रोदयाह, चतु त्रिंस दुत्र शतं अयनान, चतुर विन्सत्युत्र सतं, परवानी, सत्थ सस्थी परयायास्च भवन्ति, यजुरुवेद जयोति से अधिमासहेतु रिथं बिबर्नित अस्थी। दिवनम् दुशस्ठिर भागेनम् हेयं सूर्यात सपारवणम् यत्रताबुख जायेते मध्ये चानते चाधिमा सकव। वेदांग जोतिसी ये पंचांगे चांद्रमासा पेक्षया सौर वर्ष माने अधिका अशुद्धया हसंति। वस्तुत अत्र थूल पद्धती क्रिःतास्ति वेदांग जोतिसे केवलं सूर्य चंद्र ग्रहयो गतायाह व्याख्याताह संति अन्येशाम ग्रहाणाम विशाये नकिम अपि विशिष्टम वर्णनम प्राप्तिते। सूर्य चंद्र मसो हो अपि मध्यम मानं मेव निर्दिष्टम नतु स्पस्ट मानमिति। सूर्य चंद्र मसो हो स्थिती ही निरूपितास्ति रासि ज्याना भावएपी सौर्य मासस्य स्फष्टरूपेण उनलेखाह प्राप्ते। अथर्व जोतिशं। गुनाप्रोक्ता नक्षत्रम्च चतुर्गणं वारस्चास्ट गुनाप्रोक्ता करणं सोडशान्मितं। द्वात्रिन्शद्योगस्तारासस्टिसमन्मिता चंद्रहत्षत्गुनाप्रोक्तस्तस्माचंद्रबलावलं। ग्रहाणं वर्णनं तत्र यथा आदित्यह सोमो भौमस्च तथा बुद्ध ब्रिहस्पति भार्गवह सनैश्चरस्चैव एते सप्त दिनाधिपाह एतानी सप्त वासराणं नामानी संति श्लोकांतरेशु वासर प्रसंगे ग्रहाणं अन्यानी नामानी वर्णितानी संति यथा सूर्यह लोहितांगह सोमसुताह देव गुरुहु गुरुहु भृगुहु शुक्रह सूर्यसुतस्चेति सत्ष्लोकानंतरं लिखितमस्ति अलप ग्रंथं महारघंच प्रवक्षामी प्रिगोमतं एतदनंतरं दुशस्थि संख्याकाह स्लोकाह संति अथर्व जोति से जातक सास्त्रं बीज रूपेण प्राप्यते भागोयं महत्वा धायको अस्ति ग्रह उलका विद्युदादि भीहि नक्षत्रानां संपीडने सति प्रत्यकं नक्षत्र वर्गे जायमान भयस्य वर्णनंकृतमस्ति ग्रहोलकाशनि निरगातै कंपदाहिष्च पीड्यते यद्यद्भयं भवतितत तत्रवक्षाम्यशेशतह अत्रोक्ते नग्रह सब्दे न सूर्यादि ग्रह अभृतास्ति अन्ते पितामहकस्यपयोह संबाद वर्णन पुरस्वरमुक्तमस्ति हात्म जोतिसं मित्युक्तं स्वयमुक्तं स्वयम् भुवाह तत्वताह प्रिच्यमानस्य कास्यपस्यमहात्मनहां य इदंपठते विप्रो विधिवच्य समाहितह य थोक्तं लभते सर्वं आमनाय विधिदर्षणात् ग्रंथे एतन न कुत्रचिद पिलिखितमस्ति यदयं ग्रंथाह अथर्व जोतिसं अस्ति किन्तु अंतिमें श्लोके आमनाय विधिदर्षणात् इती शब्देन कथनस्यस्य पुष्टिह भवती यद्यपी अयं ग्रंथाह रिगवेद यजरवेद जोतिस ग्रंथा पेक्षया नवीनो अस्ति तथापी अस्य प्राचीनता तथाईव वर्तते अत्रापी मेशादी रासिनाम उलेखो नईव द्रिश्यते एवमेव वेदांगेस अन्येशु कल्प व्याकरण निरुकतादी स्वभी प्रसंग वशाद जोतिस विशयकं विवेचनं प्राप्यते तत्र कल्प सूत्रे जो तोरणमास्याम शवनकर्म आश्वलायन ग्रियसूत्रे कुत्रचित्य रितूनाम उलेखो द्रिश्यते तत्र वसंत रितोहो आरंभाह कृतो अस्ति तिथी शब्दो नईव कुत्रचित प्रयुकतो अस्ति किन्तु प्रयुकतेशु नैकेशु वाक्येशु चतुर दसित्य शब्दाहा तिथी वाच कत्वेन प्रयुप्ताह संती। मार्ग शीर्ष्याम प्रत्य वरोहणं चतुरदस्याम ग्रिय सूत्रे, खे मन्त शिशिरयोस्त चतुरणाम परपक्षाणाम अस्टमी स्वस्टकाह ग्रिय सूत्रे, अध्यायो पाकरणं स्रावनस्य पंचम्याम नईकेशु स्थलेशु अयनस्य विशुवस्य चोल लेखो द्रिश्यते ध्रुग अरुंधती सप्तर्शी नाम पिवर्णनं प्राप्यते ध्रुबं अरुंधती सप्तर्शी नीती द्रिश्ट्वावाचं विश्रिजेत पारस्कर ग्रिय सुत्रे स्वपी जोतिस विशयकं विवेचनं यत्र तत्र प्राप्यती यथा मार्ग सीर्ष्याम पौरण मास्याम आग्रहायनीकं पारस्कर ग्रिय सुत्रं आश्वलायन सुत्राद नवीनं प्रतियते यतो ही यत्र आश्वलाईन सुत्रोकताहा बेहगो विशयाहा विवर्णिताह संती विवा नक्षत्र विशय तत्र उक्तमस्ती त्रिशू त्रिशू उत्रा दिशू स्वातव म्रिगशिर्षी रोहिन्याम पारस्करग्रीय सुत्रे क्रिशी कर्म विशेवपी नक्षत्र विवेचनम प्राप्यते तत्र जेश्ठायाम ख्षेत्र कर्षणम मूल नक्षत्रे जादस्य मनुस्यस्य फलमुक्तमस्ति यथा मूलांसे प्रथमे पितुरनेस्टो द्वितिये मातुस्प्रितिये धनधान्यस्य चतुर्थे कुलशोका वहस्वयं पुन्यभागी श्यात पारस्कर्ग्रिय सुत्रे उप्रियुक्ते वाक्ये मूला नक्षत्रस्य चत्वारह अंसह विविक्ता हसंती एवमेव हिरन्यकेसी आदिसु सूत्रेस्वपी जोतिस विशयाह विविक्ता हसंती बौधायन सूत्रे मीनमेशादी रासिनामुनलेखा प्राप्यते इथम ततत्त सूत्रेस्वपी प्रसंग वसात निूना अतिरिक्तं निरुक्तेपी जोतिस विषेकं विवेचनं प्राप्यत W अधो लिख्य मानेशू, वाक्येशू, दिनरातरी, शुकलपक्ष, खृषणपक्ष, उत्रायण, दक्षिनायलेती नामाणी उल्लिखितानने संती अथिये हिन्षामा स्वित्य विद्यामुत्षिज महत्तपस्ते पिरेचिरेण बेदोक्ता निवा कर्माणि कुर्वन्तिते। धूमम्म अभिसंभवंति, धूमाद रात्रिम्म, रात्रेर अपक्षिय मानं, पक्षम्म अपक्षिय मानं, अपक्षा दक्षिनायनं, दक्षिनायनात पित्रि लोकं प्रति पद्यंते, अथिये हिंसा मुत्स्रिज्य विद्या मास्रित्त महत्त पस्ते पिरे ज्ञानोक्ता निवा करमानि कुरवंती ते अर्चिरभी संभवंत्य अर्चि साहे रन्ह आपूर्य मान पक्षम् आपूर्य मान पक्षाद उदगयनम् उदगयनाद देवलोकं देवलोकाद आदित्यम् आदित्याद बैद्युतं बैद्युतान मानसं मानसह पुर्षो भूत्वा ब्रम्मलोकं अभिसंभवंती तेना पुनरावर्तंते शिष्टादंद सूकायत इनम्न जानंती तस्मादिदंबेदितव्यं अथाप्याह एवं एव दिनरात्री पक्षायनादिनाम उल्लेखः प्राप्यते यथा तत्रईव निरुक्ते चतुर्दसाध्याय कथितमस्ती युग सहस्रांतं अहर ब्रम्हनो विदुहू रात्रिम युग सहस्रांतां ते अहो रात्र विदो जनाह इति व्याकरने जोतिस बिवेचनम, पानिनी व्याकरने प्रसंग वसा जोतिस विश्यकाह उलेखाह प्राप्यते, कानिचिन सूत्राने अत्र विलिख्यनते यत्र जोतिस संबधम बिवेचनम प्राप्यते वेदेशु कुत्रचित संबत सरस्यार्थे प्रयुक्तोव वर्ष हायन सब्दव पाणिनी व्याकरने प्राप्येते। सत्र सूत्रमस्ती वर्षाल लुक्च चैत्रादी मासानाम नक्षत्र प्रयुक्तानी नामान्यपी आगतानी संती। यथा सूत्राणि वर्तंते सास्मिन पौर्ण मासीती लिंग चोर्ध महोर्तिके पुष्यतिश्यो नक्षत्रे। विभाशा फालगुनी श्रबनाकार्तिकी चैत्रिभ्यह नक्षत्रेण युक्ताह कालह। कालेभ्यो भववत घावा प्रिथवी छंदसी पोनरवस्वोरेक वचनम विशाख योष्च फालगुनी प्रोष्ठ पदानांच नक्षत्रे विभाशा ग्रह इत्याधिशू सूत्रेशू ज्योतिस संबध्धाह सब्दाह प्रिवत्ताह संती। स्मृतिसू ज्योतिस विवेचनां। स्मृतिस विवेचनांच नक्षत्रेशू ज्योतिस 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 वि प्रदीयंते विश्तरभायात या गिबल के सुम्रितव नव ग्रहाणाम उल्लेखो द्रिश्यते। अमा वस्यास्ट का ब्रिधिही कृष्यण पक्षोय नद्वयं द्रभ्यं प्राम्हन संपत्तिर विश्वत सूर्य संक्रमहा या गिबल के सुम्रितव प्रतमाध्याया। अत्र सूर्य संक्रम इती शब्दह आगतोस्ति अनेन ग्यायते यत्तदानीम मेशादी रासिनाम प्रचारह आसीदे। नक्षत्रानी अधिकृत्यापी वरण्यम प्राप्यते यत्तिकादी वरण्यंतम इती या गिबल के सुम्रितव। अनेके विशयाह प्रसंगोप योगिनाह उद्धिताह संती। जोतिस विशयकम विवेचनम। महाभारते बहवो जोतिस संबध्धाह विशयाह विविक्ताह संती। महाभारते आगतानाम जोतिस विशयानाम सार रूपम अत्रोपस्था प्यमानम अस्ती। महाभारतस्य त्रीणी स्वरूपाणी मन्यंत। प्रत्मम जयो नाम इतिहासाह अस्ती। दुईतियम भारतम नाम आख्यानम बर्तते। तृतियम्च महाभारतम लक्ष लोकात्मकम इती। महाभारतकाले ग्रह गति ज्यानम संदिधं आसीत। ग्रहानाम गति विशय विशिष्टम चिंतनम प्राप्यते तत्र। अत्संबत्सरानाम्च मासानाम्चक्षयं तथा पक्षक्षयं तथा द्रिष्ट्वा दिवसानाम्च संक्षयं। पंच संबत सरात्मिकायाह युग पध्धते हे उल्लेखाह केशुचित स्थले सुप्राप्यते पंचानाम पांडु पुत्रानाम जनमक्रमशह एक वर्षा नंतरम जातमासीत विशयस्मिन लिखितमस्ति अनु संबत सरम जाता अपीते कुरुसत्तमाह पांडु पुत्रा निमल लिखिताई श्लोकाई ही इदम सिद्धम भवती यत तदानिं चैत्र वैशाख मासव एव वसंतरितु रूपे नाभि मन्येते स्मा यथा यथा कौमदे मासीरे वत्याम सरदंते हिमागमे स्फीत सस्य सुखे काले उद्योग परवणी तेशाम पुन्यतमा रात्रिही परवसंधाउस्मसारदी तत्रईव वसतामासीत कार्तिकी जनमे जय बन परवणी इत्थम ततत स्थलेसु जोतिस विशयक तत्वानां विवेचनं प्राप्यते एतत अती रिच्पुराणे स्वपी जोतिसी प्रसंगो दृश्यते गरुड पुराणे निसकर्स रूपेण विशयाह प्रवण्चिताह संती सामान्यतया सूर्य भ्युहुवरणनं जोतिस शा नक्षत्राasther नाम, कृत्तिकातो गनना, नक्षत्रदेवता कतनाम, योगीनी स्थिति निरणायाह, सिध्धी-योगाह, अमृत-योगाह, तसाफलं, यात्रा-विचाराह, चंद्रसुद्धी कतनांचे त्यादि-विशयाह, सम्यक्तया, विक्ताह, संती-तत्रा , आतती रिच्य वेदांग कालश्य अन्यभी जोतिस सास्त्र निरूपकाह ग्रंथाह संती येशु सास्त्रस्याष्य निरूपणं यथा योगं करतमस्ति इत्तं बेदांगत्वेन शास्त्रस्य अश्य विकास क्रमा हा मया उपस्थापिता हा, व्यवहारे अश्य शास्त्रस्य उपयोगित्त्वमा पी hallतिपादितं प्त्र याजुस्जोत से, रिक जोतिसे, अथर्व जोतिसे, शास्त्रस्यास्य वर्णनम कथम कृतमस्ती एतदपी मया अत्रुपस्थापितम महाभारते शास्त्रस्यास्य यत्किमपी वर्णनम प्राप्कते तदपी मया अत्रुपस्थापितम अग्रिमे पाठ्यां से वयं सिध्धान्त स्कंधस्य विकासात्मकं स्वरूपं इति विश्यम अधिकृत्य पठिश्यामाह तावत प्रयंतम नमस्काराह धन्यवादाह